देखिए एक कक्षा सात विषय गणित का जो कि प्रश्नावली नौ दशमलव एक है, इसका सवाल नंबर तीन हल कर रहे हैं। आप लोग ध्यान से देखिए। इसमें इस सवाल में देखिए क्या कह रहा है, बारह एक्स स्क्वायर वाई में पहला सवाल देखिए क्या कह रहा है, एक्स स्क्वायर वाई का गुणांक निकालना है। क्या निकालना है? गुणांक निकालना है। और दूसरा नंबर में भी वही करना है, एक्स और किसका निकालना है, एक्स तथा वाई दोनों का जो है ना गुणांक निकालना है। तो यहाँ देखिए क्या कह रहा है, बारह एक्स स्क्वायर वाई में पहला नंबर सवाल है एक्स स्क्वायर वाई और दूसरा में है एक्स तथा वाई का गुणांक बताइए। तो यहाँ समझिए सोल्यूशन कर रहे हैं, बारह एक्स स्क्वायर वाई में तो पहला नंबर जो सवाल है हमारा क्या है, एक्स स्क्वायर वाई का गुणांक। तो देखिए एक्स स्क्वायर वाई को छोड़कर किस क्या कर करके छोड़कर शेष पद उसमें क्या बचा बताइए। तो शेष पद यहाँ समझिए, पहला नंबर सवाल क्या था, पहला नंबर सवाल में था, नहीं सवाल तो मेरा पूरा है, सवाल नंबर पहला में हमें निकालना है एक्स स्क्वायर वाई का गुणांक। तो सवाल मेरा पूरा क्या है जी, यहाँ समझिए बारह एक्स स्क्वायर वाई क्या है, बारह एक्स स्क्वायर वाई। तो देखिए बारह एक्स स्क्वायर वाई में आप यहाँ समझ लीजिए थोड़ा सा, बारह एक्स स्क्वायर वाई है, इसका जब गुणनखंड करेंगे तो बारह एक्स एक्स और वाई। तो देखिए बारह एक्स स्क्वायर वाई, एक्स गुना x, x square x square गुना वाई, तो एक्स स्क्वायर वाई। अगर हम ये दोनों को हटा दें, क्या कर दें, हटा दें, क्या बचा जी, बारह। क्या बचा, समझ में आ रहा है ना, समझ में आ जाना चाहिए, काहे कि गुणनखंड करके सिखा रहे हैं। तो यहाँ समझिए एक्स स्क्वायर वाई को जब हम हटा देंगे क्या बचा वहाँ शेष पद बारह, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, बारह। अब देखिए दूसरा नंबर सवाल में क्या कह रहा है, एक्स, एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक, तो एक्स को छोड़कर शेष पद क्या बचा, क्या बचा जी? एक्स को जब छोड़ देंगे, एक एक्स छोड़ने के लिए बोल रहा है ना, तो कितना बचा बताइए? तो एगो एक्स झाँप लिए तो बारह एक्स वाई, क्या बचा? बारह एक्स वाई, तो लिखेंगे बारह एक्स वाई, ये हो गया आपका आंसर। अब देखिए फिर क्या बोल रहा है दूसरे नंबर सवाल में, वाई का गुणांक, तो वाई का गुणांक यानी वाई को छोड़कर शेष पद, तो बताइए हम y को ढक लेते हैं, क्या बचा जी? बारह एक्स स्क्वायर, क्या बचा? बारह एक्स स्क्वायर। ये हो गया आपका आंसर। आशा करते हैं कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। उतारिए इतना सब नोट कीजिए।